श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि सावन का बहुत ही पवित्र महीना चल रहा है और आ गया है सावन का वो दिन जिस दिन हमें तुमरुका जी के नाम से एक छोटा सा उपाय करना है। और अगर आप परेशान हो अपनी किसी भी परिवार के किसी भी सदस्य से तो ये वीडियो आपके लिए है, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे समझाऊंगा। पूरा परिवार, पूरी फैमिली आपकी खुश रहेगी। बस आपको आज रात में तुमरुका दीपक चुपचाप काला तिल डाल के जलाना है, जिससे आपकी फैमिली तो खुश रहेगी, साथ ही साथ बरसों पुरानी सारी मनोकामना आपकी पूरी जरूर होगी, ठीक है ना। चलो समझने की कोशिश करते हैं। स्क्रीन पे आप सभी को एक दीपक दिख रहा है, जो कि कौन सा दीपक है, ये है आटे का, है ना। जरूरी नहीं है कि आपको आटे का ही दिया लेना है, लेकिन हमें पर्पस क्या है हमारे दीपक जलाने का कि हमें चौमुखी दिया बनाना, ठीक है ना। तो आप चाहें तो मिट्टी का दिया हो तो उसको भी ले सकते हैं, आप चाहें तो आटे का दिया हो उसको भी ले सकते हो, कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है ना। दीपक ले लिया, इस दीपक के अंदर आपको घी डालना है, ठीक है ना। इसके अंदर तेल नहीं पड़ेगा, इस चीज का ध्यान रखिएगा। इसके अंदर क्या डालोगे, आपको घी डालना। अब देखो, इस दीपक को जलाने का एक तरीका है कि हमें जलाना कहाँ पे, दीपक को रेडी करना और साथ ही साथ हमें एक चुटकी लेना है काला तिल, है ना। अब इस उपाय को हमें तुमरुका जी के नाम से करना है। आपको जाना होगा किसी भी शमी पेड़ के नीचे। मैं किसी भी शमी पेड़ के नीचे इसलिए बोलता हूं कि बहुत सारे ऐसे मेरे भाई बहन हैं जिनके घर में अभी भी शमी का पेड़ नहीं है। तो अगर घर में है शमी का पेड़ तो वहां पे कर लो, घर में नहीं है तो घर के बाहर है जहां पे भी, वहां पे कर सकते हो, ठीक है ना। जो मैंने आपको दीपक दिखाया उस दीपक को शमी पेड़ के पास में ऐसे रखेंगे। कौन सा दिया होगा, चौमुखी दिया। मैंने आपको बताया था कि धरती माता के ऊपर कभी भी दीपक को ऐसे ही डायरेक्ट नहीं रखा जाता, उसके नीचे कुछ ना कुछ रखा ही रखा जाता है, ठीक है ना, चाहे आप कुछ भी रख दो। तो इस उपाय में हमें क्या रखना है, हमें एक चुटकी काला तिल रखना होगा, ठीक है ना। काला तिल रखने के बाद में जो आपका ये चौमुखी बत्ती है, इस चार की चारों बत्तियों को आपको प्रज्वलित करना है, जलाना है तुम रुका जी के नाम से। ध्यान रखिएगा, इस उपाय को सुबह नहीं कर सकते, आपको शाम को ही करना है। तो तुम रुका जी के नाम से चारों बत्तियों को जलाना। साथ ही साथ जो आपके पास में एक चुटकी काला तिल है, जो व्यक्ति घर में परेशान है, बहुत ज्यादा टेंशन में रहता है, किसी भी चीज को लेकर चिंतित है, उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोल के एक चुटकी काला तिल या फिर एक चुटकी काली मिर्च आपको इसी जलते हुए दीपक के अंदर अगर डाल देते हैं तो यकीन मानिए जो भी प्रॉब्लम्स होंगी, जो भी समस्याएं होंगी, वो सारी खत्म हो जाएंगी, ठीक है ना। तो यहां पे हम सभी लोगों ने बात कर ली है तुमरुका जी के नाम से दीपक जलाने के अपने पहले उपाय की। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये जो दूसरा उपाय है स्पेशली होगा आपके कष्टों को दूर करने का। देखो, जब भी कष्ट की बात आती है, मैं आपको ये बताता हूं कि कष्ट कई प्रकार के होते हैं। किसी के घर में लोग परेशान हैं बीमारी को लेके, किसी घर में धन को लेके, व्यापार को लेके, नौकरी को लेके, इज्जत को लेके, कोई भी प्रॉब्लम अगर आपके घर की है तो आप इस उपाय को जरूर करेंगे। उसके लिए आपको जरूरत होगी इस तरीके से क्या, केसर की। यहाँ पे केसर है। अब कुछ लोग कहते हैं भैया हमें केसर नहीं मिल पाता, हम क्या करें। किसी भी पूजा पाठ के स्टोर पे जाओगे ना, 10 से 12 रुपए की छोटी सी डिब्बी मिलती है, पूजा पाठ करने वाला केसर अलग आता है, वही केसर ले लेना, ठीक है ना।
केसर के साथ में एक छोटी सी कटोरी लेना। इस कटोरी को सावन महीने में जब रविवार का दिन पड़े, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, जब भी सावन के महीने में रविवार का दिन पड़े, रविवार को शाम के टाइम पे प्रदोष काल में आप अपने घर में ऐसे ही एक छोटी सी कटोरी लेना और उसमें जल भर देगा, यानी कि पानी डालेंगे, और उसके बाद में उसी के अंदर जो मैंने आपको केसर दिखाया उस केसर को डाल देना, ठीक है ना। केसर डाल करके पूरी रविवार की रात इस जल को ऐसे का ऐसा ही ढक करके जहां पे पूजा पाठ करते हो उस स्थान पे छोड़ देना, ठीक है ना। अगले दिन पड़ेगा कौन सा दिन? सोमवार का दिन। सोमवार के दिन अगले दिन सुबह सो करके उठना और उठने के बाद में आपको क्या करना होगा, दो चावल के दाने लेने, इससे ज्यादा नहीं लेना। दो चावल के दाने इसी केसर में डाल देना और इस पूरी केसर की कटोरी को उठाना, तांबे के लोटे में जल भर लेना अपने घर से। आप चाहें तो इस उपाय को अगले दिन मंदिर में कर सकते हो या फिर चाहें तो अपने घर पे भी कर सकते हो, ठीक है ना। इन सभी चीजों को लेके पहुंच जाएंगे सीधा महादेव के शिवलिंग के पास में। अब मेरी बात सुनिएगा, सबसे पहला काम वहां पर पहुंच करके एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करते हुए आपको समर्पित करना। अब यहां पे बताने जा रहा हूं, जो आपके पास में कटोरी में केसर का जल है जिसमें दो चावल के दाने हैं, उसे समर्पित करोगे जब महादेव के शिवलिंग के ऊपर, तो यहां पे आपको मंत्र उल्टा पढ़ना है। जैसे हम लोग नॉर्मली मंत्र क्या बोलते हैं, ओम नमः शिवाय, लेकिन इस उपाय के दौरान जब आप केसर वाले जल को चावल के साथ अपनी मनोकामना या फिर अपने जीवन के कष्टों को कह के महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करोगे, तो यहां पे आपको ओम नमः शिवाय का उल्टा बोलना है, शिवाय नमः ओम। इस चीज का ध्यान रखिए, क्या बोलोगे? शिवाय नमः ओम। इस मंत्र का स्मरण करते हुए जो भी व्यक्ति सावन महीने के रविवार को एक रात पहले ही केसर को रख के और अगले दिन चावल के दाने के साथ में समर्पित करता है शिवाय नमः ओम बोल करके, उसके जीवन के जो कष्ट होते हैं, उसके परिवार के जो कष्ट होते हैं, वो धीरे धीरे करके खत्म जरूर हो जाते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने दो उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं बस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। और ये जो तीसरा उपाय है कैसे करना है और कहाँ पे करोगे, इसकी बात मैं तो आपको तब बताऊंगा जब आप सभी लोग कर देंगे वीडियो को लाइक। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है ना। देखो सबसे पहले मैं बात कर लेते हैं, मैं आपको बताऊं कि इस उपाय को मैं खुद भी बहुत अच्छे से करता हूं, बहुत दिनों से करता चलाया हूं, लगातार करता हूं। इसमें एक भी दिन मैं गैप वैप नहीं करता कि सावन चल रहा है, भादो चल रहा है तो ये आ गया वो, ऐसा कोई, मैं डेली करता हूं, रेगुलरली करता हूं, है ना। देखो बहुत आसान सा है, आपको क्या करना है, एक तांबे का लोटा लो, उसके अंदर जल भरो, ठीक है ना। अगर घर में गंगा जल है तब तो डाल दो, और गंगा जल नहीं है तो कोई जरूरत नहीं, ठीक। पहले बात कर लो कि इस उपाय के बेनिफिट क्या होंगे भैया, करते तो हो फायदा क्या है। बरसों पुरानी जो भी आपकी मनोकामनाएं होंगी ना, जो भी इच्छाएं होंगी अधूरी चल रही होंगी ना, बहुत व्रत कर रहे हो, पशुपति व्रत, प्रदोष व्रत, ये वो सारे व्रत कर लिए, अब इस उपाय को करके देखना।
जल भर दिया। इसी जल के अंदर चावल का दो दाना डालोगे, ठीक है ना। क्या करोगे, इसी जल के अंदर चावल का दो दाना डालेंगे। और आपको यह उपाय, सबसे अच्छी बात यह है कि कहीं बाहर नहीं जाना, आपको इस उपाय को अपने घर के अंदर ही करना है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। उस जल का थोड़ा सा भाग आपके घर में जो आपने गमले में बेल का पेड़ लगा रखा है, उस गमले में आ, थोड़ा सा जल आपको समर्पित करना है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करके। एक बात और बता दूं, पूज्य गुरु जी की कथा अगर आप लोगों ने सुनी होगी बहुत ही ध्यान से विस्तार से, उन्होंने बहुत बार कह रखा है कि सावन के महीने में आप सभी को बेल का पेड़ जरूर लगाना चाहिए। तो अभी भी आपके पास में समय है, अगर अभी तक आपने एक भी बेल का पेड़ नहीं लगाया तो सावन के महीने में कहीं पे भी, चाहे अपने घर में ले आओ, गमले में लगा लो, कहीं बाहर किसी नदी के पास में, किसी महादेव के मंदिर के पास में, किसी भी देवता के मंदिर के पास में, वहां पे बेल का पेड़ जरूर लगा देना, ठीक है ना। इससे आपको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत अच्छी अनुभूति होगी, ठीक है ना। थोड़ा सा जल कहां पे चढ़ा दिया, बेल पेड़ के नीचे। और उसके बाद में बेल पेड़ के नीचे समर्पित करने के बाद में वही जल अपने घर के महादेव के शिवलिंग के ऊपर जो भी बचा हुआ जल है, जो आपकी बरसों पुरानी मनोकामनाएं हों, जो भी आपकी बरसों पुरानी विशेष हों, अधूरी रह जा रही हैं, वो पूरी ही नहीं हो पा रही हैं, उस कामना से बाकी का पूरा बचा हुआ जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना। यह उपाय करने की कोई तिथि नहीं है कि सुबह करें, शाम को करें, दोपहर में करें, ये कर, नहीं। आप चाहें सुबह से लेकर के शाम तक के टाइम पे कभी भी, और डेली करना चाहो तो रोज कर सकते हो, इसमें कोई दोष नहीं है। करके देखिएगा, मैं खुद भी करता हूं तो आपको भी यही सलाह जरूर दूंगा, ठीक है ना। तो ये आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग सबसे आखिरी और बहुत ही छोटे से उपाय की, जो कि हमारा है चौथा उपाय ना। अब बात करते हैं कि भैया इस उपाय के फायदे क्या होंगे। तो इस उपाय का बस एक फायदा है और वो है, कोई भी व्यक्ति है जिसकी बीमारी खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है, सारे के सारे पैसे आपके कहां पे जा रहे हैं, डॉक्टर के पास जा रहे हैं, तो आप इस उपाय को करेंगे। उसके लिए आपको लेना होगा इस तरीके से काली मिर्च। कितनी काली मिर्च लोगे, गिन करके पांच काली मिर्च लेना है, इससे ज्यादा आपको नहीं लेना। कितने काली मिर्च लोगे, सिर्फ और सिर्फ पांच काली मिर्च लेंगे। इस पांच काली मिर्च को जो भी व्यक्ति घर में आपके बीमार पड़ा है उसके सर से लेकर के पैर तक 21 टाइम्स इस उपाय को सावन के रविवार के दिन करना है। कब करना है, सावन के रविवार के दिन सर से लेकर के पैर तक 21 टाइम्स 21 बार क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा करके, और आपको अपने घर का जो मेन गेट होता है, एक जो लोहे वाला गेट नहीं होता है, उसी लोहे वाले गेट के बाहर अगर आप फेंक देते हैं तो यकीन मानिए उस व्यक्ति की जो बीमारियां होंगी, अगर कोई दवा असर नहीं कर पा रही है ना, तो दवा भी असर करेगी और वो व्यक्ति जो बीमार पड़ा हुआ है उसकी बीमारियां भी बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगी, ठीक है ना। तो मैंने कोशिश की आप सभी को स्पेशल तरीके से अच्छे से समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछेंगे। मेरे जितने भी भाई बहन आवाज मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।